नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रदीप और सम्थिंग नियो 24 यूट्व चैनल में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप कैसे बिना फोटो सॉप की साहता से MS Paint के दोरा किसी भी फोटो को अपनी मन चाही साइज में काट सकते हैं कोई फॉर्म किसी फॉर्म में आपको अपनी फोटो अपलोड करना है तो आप कैसे बिना ही फोटो सॉप के आप अपनी फोटो को क्रॉप कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि MS Paint दोरा आप अप फोटो को कैsra department करेंगे और आपको सबसे पहले म सबसे प्रटो टो करना वास दो ऐसकर पर की फोटो तो इसके लिए क्वूटर को इंपोर्ट करना पड़ेगा तो है फॉट filter थी अमचिन्लोबंट कि यह दोस्तों यह आ गया मेरा स्कन्य को मैट को में सींदुक्राइब इस पूरे पेज बेच में से मुझे सिर फो्टो को ही कॉप करना है तो कैसे करेंगे आप इसके लिए आपको जाना पड़ेगा स्लेक्षन टूल पे शिलुक्राइब शीज़ा डूल पे आपको स्लेक्ट करना है, Rectangle Selection ठीक है ना, उसके बाद आपको वसेडिया को स्लेक्ट कर लेना है, जिसको आप क्रॉप करना चाहते हैं उसके बाद आपको सिंपली क्रॉप पे क्लिक कर देना तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि आपकी पोटो जो है वो ग्रॉब हो चुकी है अभी जो फोटो है वो थोड़ा टेड़ी है तो इसको सीधा कर देते हैं खड़ा कर देते हैं इसके लिए आपको Simply rotate पर क्लिक करना and 90 डिगरी rotate कर देना है んと चैसे यह आपकी जो फोटो है एक क्लोग बाइस नाइंटी डिगी रोटेट हो गई यह बिल्कुल सीधी हो गई है अब आप इस फोटो को अपने किसी भी फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं तो इसको सेब कर देते हैं सेब अब यह दोस्तो फोटो सेव हो चुकी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें इसी प्रिकार की वीडियो देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे सम्थिंग न्यूट्टिफॉर यूट्यूब चैनल को मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बुट बाई